गुर्देव प्रणाम मैं गुपल शाब फ्राम बरोडा गुजरात से यूट्यूब के सभी शादक बित्रों का स्वागत गुर्देव बहुत टाइम पेले वाट्सअप के अमुट मैशे जाए थे कि लड़कियों और और अड़ों को वश में किया जा सकता है तो क्या ऐसा व बड़के लोग कवी-कवी बाट्सण पर मैंसेज करते हैं कि हमारे वीडियो को देख करके लगता है कि गुरूजी तंत्र के भी घ्याता है मंत्रों के भी घ्याता हो सकते हैं कि महला को लड़कियों को इस्तियाों Yeah प्रेमकां को बस्मे किया जाए तो मैं उनसे पहुंचता नहीं रहती है ओश्यो सन्याशी ओनने इस तरह के कुछ लोगों ने हम से संपर्क किया है मैं नाम तो नहीं खूँ सकता हूं लेकिन मैं अनुबो की बात बोला हूं जो दिक्कत आई तो ऐसे ओश्यो सन्यासी और सर्मनाव लगता है हमारे लिए और क्याते थे कि गुर्देव हमारे लिए पॉय ऐसा मंत्र बतादू गया ये प्रेम का मत कहिए, उसको जुगाड कहिए हमारे याकिव हसाम उसे जुगाड कहते हैं कि उसने तुमसे टाइम पास किया तुमने उससे मज़ा मस्ती लिया क्योंकि एक जगे मैंने ऐसा पढ़ा है एक जगे मैंने ऐसा पढ़ा है और वो हकीकत है कि महलाई दॉलत के चक्ण में अपने इजजद दाव पर लगा दो पैसे का प्रियोग दूरपियोग सकत जो भी है वो करते है लेकिन जब दूर चली जाती है महलाओं में प्रिकिर्टी बना ही है परमात्मा ने पुरुषों के अंदर महलाओं के प्रती आशक्ती का भाव बहुत ज़्यादा होता है जबकि महलाओं के अंदर ये मात्रा काफी कम होती है कब महलाव में मिलेगी इस तरीके क्या शक्ति लगाओ तो पुरुस पगला जाते हैं वही चाहिए वही लड़की चाहिए वही और चाहिए वही प्रेम का जुगार चाहिए उनको उसी से वो सेक्स करेंगे कोई गुरुमांत्र मिल दिया तो बड़े बड़े तांत्रिकों के चकर में अपना पैसा और समय बरबात करते हैं कि हमसे भी संपर्करी तरह के कुछ लोगों ने किया लेकिन हमने कहा फिर क्या करोगे बोले हम पर उसके साथ सेक्स करना चाहते हैं हमारे उसने पैसा तो खूब ड़ाया खूब खाया प्या लेकिन उसे सेक्स करने का मौका नहीं मिला तब तक वो हाथ से निकल गई तो मैंने का आप ऐसा क्यों सोचते हो तुम कितनी गिरी हुई सोच है तुमारी उसे ने तुमारा पैसा खाया तुमारा में था उसके हिस्से में था उसका लेंदेर था वो उसने पूरा किया नहीं तो तुम तो एक चवनी भी कर्च नहीं करोगे किसी को उपर जो है तुमने अपने लालच में आकर किया अपनी वासना के कारण किया है अपनी पावस के कारण उसքर खर्च किया है और लेन दिन था पूरा हो गया जना तुम को पोढ़े कर रहे जो तुम्हारे से अटेच में नहीं यह ऐसे महला में सकता है को सब्सक्राज को सब्सक्राइब करक्यों ़सक्ता है और गिण की यहा द या तो हट्यों के गहरे प्रियुक किया जाएं या पिर तंत्र का मार्ग हैं यही दो मार्ग ऐसे मुख हैं जिनके माध्यम से तुम्हारी जो बासना है वो उपासना में रूपांत्रित हो सकती है यह उसके लिए साधना का मार्ग अपनाना पड़ेगा तो मैं सेक्स के लिए एक साधना समझना होगा पूजा समझना होगा लेकिन जहां तुम्हारा भाव योन सोसण का है किसी की जिन्द की वरवाद करने का है तो ऐसे वसी करण मंत्र में किसी को नहीं सिखाता हूँ इस और हमें छमा करें कहीं और बहुत सारे लोगों ने काफी ओफर दिये वीश वीश पचा पचास हजार एक एक लाक रुपए के कि गुर्देव एक बार हमें उससे सेक्स करवाने के लिए मंत्र कोई बता दीजिए कुछ हमने का निकलो यहां से जाओ हाँ जोड़े लिए छमा करो तुम्हें साथ गलत फैमी हुई है हम इस लाइक नहीं है हम किसी नारी के प्रती बलातकार यह तो जिन्दा बलातकार है जैसे कोई तमंचे के बल पर किसी लड़की के साथ में जोड़ जबर जस्ती करता है वो भी बलतकार है और एक मंत्र के बलके द्वारा उसकी साइकलोजी पर प्रेसर बनाए जा रहा है ताकि वो तुम्हारी बात को मान ले तुम्हारी बात को फॉलो करे तो मंत्र के पुर मंत्र देते हैं और नहीं मैंने किसी को वसी करन वसीवूत किया है जिसका तुमसे लेंदेन होगा वो तुमसे जुड़ जाएगा लेंदेन नहीं होगा जितने दिन का होगा फिर उसके बाद डिटेच हो जाएगा अलगाव हो जाएगा जीवर है कितने मिलते हैं कितन कैसे हो उसके इसलिए तुम किसी को वसी भूत करने की सुच रहे हो तुम गुलाम बन चुके हो तुम्हारी मनोब रती उसमें इतनी आसकता हो चुकी है तुम्हें लग रहा है तुमने उसे बसमें किया तुम तो अपनी बासना के वसी भूत हो गए हो तो बासना के चंगुल स को भसवा देता हूं मंत्र बता के तंत्र बता करके ऐसे साले गुरुओं के चार चपन मारना चाहिए चौहराय के खड़े हो करके जो नारी जाती के सोसंड करने के लिए कोई भी प्रियोंग विदी सिखाता है तो हां किसी का घर परवार तूट रहा है तो बहां पर कुछ मंत्रों का प्रयोग किया जा सकता है कि पती पतनी में प्रेम रहे आप से सौहार्द बना रहे हैं इसके लिए हम जैसे लोग कुछ उपाए बता सकते हैं या बताना चाहिए लेकिन किसी बाहरी लड़की आउरत के लिए बसी भूत करके फिर उसका योन सौह सण करवाएंगे हम तुम्हारे लिए तुमने काई ऐसा सोच भी कैसे लिया भले हम सैक्स गुरू हैं लेकिन सालों सैक्स गुरू ही नहीं हैं हैं बहुत बड़े हट योग के भी जो हैं जा लागर के पड़े होंगे तो मजाल गया है किसी भी सरीर के अंग को हिलाने की जवू तो हम ही नहीं हैं हमारे सिस्स लोग भी यह सब विद्याएं जानते रहे हैं ऐसी बहुत सारी विद्याएं लेकिन मेरा यह की ओद्यस है मैं किसी के साथ में ठगई नहीं करूंगा बेमा ताकि समाज में चाल रुपता पैदा हो